हेलो दोस्तों, आज एक नया डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से बन के आता है। ये फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है। तो इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, girl sweater, baby project में यूज़ कर सकते हो। इसे बनाने के लिए आपको 18 के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए, प्लस एक एक स्टिच एक्स्ट्रा रखेंगे डिज़ाइन कवर करने के लिए। यहाँ पे हमारे डिज़ाइन के लिए एक्स्ट्रा स्टिच चाहिए हमें दोनों साइड में, फ्रंट और लास्ट में, और एक एक स्टिच रखेंगे सिलाई के लिए। तो कास्ट ऑन कर लीजिए, अपनी पसंद से आप बॉर्डर बना लीजिए, जैसा भी आपको पसंद हो बॉर्डर बना लीजिए। तो ये मेरा वन रिपीट बन चुका है। इसे ही अगेन मैं रो वन से रिपीट शुरू करने वाली हूँ डिज़ाइन को। तो कास्ट ऑन कर लीजिए, डिज़ाइन शुरू करेंगे। 18 के मल्टीपल में स्टिचेस लें, प्लस दो स्टिच एक्स्ट्रा रखेंगे डिज़ाइन के लिए और दो स्टिच रखेंगे सिलाई के लिए। तो ये हमारी रो वन है। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, जो हमारा एक्स्ट्रा स्टिच है उसे आप सीधा बना लें इस तरह से। धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू होगा। इन दो स्टिचेस को काउंट नहीं करिएगा, यहाँ से हम डिज़ाइन को शुरू कर रहे हैं। तो पहला स्टिच उल्टा बनाएंगे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखिएगा और दो स्टिच बनाएंगे लेफ्ट साइड को एक साथ। तो स्लिप करें, दो स्टिच वापस सिलाई में लें और दो का एक कर दें। चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ। तो इस तरह से दो स्टिच लें और दो का एक कर दें। यार्न ओवर करेंगे, इस तरह से धागे को गोल घुमा लें, एक उल्टा, एक सीधा, एंड अगेन फिर से एक उल्टे से डिजाइन को शुरू करेंगे और इसी तरह रिपीट करते जाएंगे। ये हमारा एक सेट बन चुका है। इसी को अगेन आपने रिपीट करना है। तो यहाँ पे हमारा लास्ट वाला स्टिच जो है वो सीधा बना था, तो धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ रखेंगे, स्लिप करेंगे, दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ तो दो स्टिच लें और दो का एक कर दें। यार्न ओवर करेंगे, इस तरह से धागे को गोल घुमा लें और एक उल्टा और एक सीधा। अगेन फिर से रिपीट शुरू करिएगा। यहाँ लास्ट में हमने एक्स्ट्रा स्टिच रखा था, इसे आप उल्टा बना लें और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के हम रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी राइट साइड रो वन जो है वो कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड हर बार आपकी सेम ही बनेगी, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाइए। तो सीधे स्टिच को सीधा और उल्टे स्टिच को उल्टा बनाते हुए रॉन्ग साइड को कंप्लीट करेंगे। स्लिप करूँगी पहले स्टिच को, यहाँ पे मेरा एक सीधा है तो इसे मैं सीधा बना लूँगी, उल्टा स्टिच है उल्टा और फिर अगेन एक सीधा। धागा अपनी तरफ करेंगे, यार्न ओवर वाले स्टिच को उल्टा बनाएँगे और यहाँ पे फिर ये उल्टे स्टिचेस हैं मेरे तो ये उल्टे बनेंगे। जो हमारा यार्न ओवर वाला स्टिच है उसे आपने हर बार उल्टे में ही बनाना है। धागा पीछे करूँगी, यहाँ सीधा स्टिच आ गया है, इसे सीधा बनाऊँगी। धागा अपनी तरफ करके अगेन फिर से पाँच उल्टे और एक यार्न ओवर को मिला के छह उल्टे हो जाएँगे। धागा पीछे करूँगी, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा। इसी तरह से जैसा स्टिच आएगा उसे वैसा ही बनाते हुए रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। तो रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, जैसा स्टिच था उसे वैसा ही बनाया है। नेक्स्ट बनाएँगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को। एक्स्ट्रा वाले स्टिच को आप चाहो तो सीधा बना लीजिए या उल्टा बना लीजिए, आपकी पसंद है, जैसा भी आपको इजी लगे। यहाँ से हम डिजाइन को शुरू करेंगे। ये हमारे दो एक्स्ट्रा स्टिचेस हैं, तो सेम रहेगा, एक उल्टा, ये वाला उल्टा स्टिच है, ये उल्टा ही बनेगा। अब आपने यहाँ पे दो सीधे बनाने हैं, एक, दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, तीन सीधे, एक, दो, तीन, राइट साइड को दो स्टिच बनाएँगे एक साथ, यार्न ओवर कर लें, इस तरह से धागे को गोल घुमा लें, एक उल्टा, दो सीधे, एक, दो, अगेन फिर से एक उल्टे से शुरू करते हुए रिपीट करेंगे। ये हमारा एक सेट बन गया है, तो उल्टे से शुरू करेंगे, एक उल्टा, दो सीधे, अगेन धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, तीन सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, तीन सीधे, एक दो तीन, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर कर लें और एक उल्टा, दो सीधे। अगेन एक उल्टे से शुरू करें और इसी तरह रिपीट करते जाएं। ये मेरा लास्ट वाला एक्स्ट्रा स्टिच है, इसे मैं उल्टा बना रही हूँ और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के मैं रो को कंप्लीट कर लूंगी। तो ये हमारी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाएं। तो सीधे स्टिच को सीधा और उल्टे स्टिच को उल्टा बनाते हुए रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। तो रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा स्टिच को सीधा बना लें। अब यहाँ से हम डिजाइन को शुरू करेंगे। तो धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, तीन सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखिएगा और स्लिप करके दो स्टिचेस को एक साथ बनाएंगे। धागा मैंने अपनी तरफ रखा है तो दो स्टिच एक साथ बना लें। अब यहाँ पे आपके पास सेंटर में यहाँ पे दो स्टिच सीधे आएंगे तो इन्हें सीधा बना लें, एक दो, ये उल्टा स्टिच है, उल्टा बनेगा। धागा पीछे करेंगे, दो सीधे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर कर लें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे और तीन सीधे, एक दो और तीन। अगेन फिर से एक उल्टे से शुरू करके रिपीट बनाएंगे। तो धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, तीन सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे, दो सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, दो सीधे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, धागा अपनी तरफ करेंगे, यार्न ओवर करना है यहाँ पे और उल्टे स्टिच को बनाना है तो धागा गोल घुमा लें इस तरह से और एक उल्टा, धागा पीछे करके तीन सीधे, एक दो और तीन। अगेन फिर से उल्टे स्टिच से शुरू करें और रिपीट करते जाएं। लास्ट वाले स्टिच को मैं उल्टा बनाऊंगी और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लूंगी। ये मेरी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना लें।
तो रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, राइट साइड बनाएँगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को सीधा बना लें, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू होगा। तो एक उल्टा धागा पीछे करेंगे। अब इस बार हम यहाँ पे चार सीधे स्टिच बनाएँगे। तो एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और स्लिप करके दो स्टिचेस को लेफ्ट साइड को दो का एक कर देंगे। यहाँ पे अब आपके पास एक सीधा स्टिच आएगा, इसे सीधा बना लें, उल्टे वाले स्टिच को उल्टा बना लेंगे। अगेन एक सीधा, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर कर लें, एक उल्टा और चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये हमारा सेट बन गया है। इसी को हम रिपीट करेंगे। तो उल्टे स्टिच से शुरू करेंगे, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ रखते हुए स्लिप करेंगे, दो स्टिच को वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, अगेन एक सीधा, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर कर लें और एक उल्टा, धागा पीछे करके चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। अगेन फिर से उल्टे स्टिच से शुरू करें और रिपीट करते जाएं। लास्ट वाले स्टिच, एक्स्ट्रा स्टिच को मैं उल्टा बनाऊंगी और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के मैं रो को कंप्लीट कर लूंगी। ये मेरी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना लें। रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा स्टिच को सीधा बना लें, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें। अब यहाँ पे आपके पास चार सीधे स्टिचेस हैं, तो अब यहाँ पे हम केबल बनाएंगे। पहले हम राइट साइड को बनाएंगे। तो ये दो दो स्टिचेस की हमारी केबल बनने वाली है। चाहो तो आप दूसरी सिलाई यूज कर सकते हो, इस तरह से सेकंड सिलाई ले लें, एक और दो। इन्हें हम बैक में रखेंगे क्योंकि पहले हम राइट साइड की केबल बनाने वाले हैं। तो दो स्टिच सीधे बना लें, एक, दो। अब ये जो बैक वाली सिलाई में स्टिचेस हैं इन्हें वापस ले लें और इन्हें भी हम सीधा बनाएंगे। तो ये हमारी राइट साइड की चार स्टिचेस की केबल बन गई है। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और यहाँ पे अब आपने दो स्टिचेस एक साथ बनाने हैं। ये दो हमारे सीधे स्टिचेस हैं, तो इन्हें स्लिप करें, वापस सिलाई में लें और दो का एक कर दें। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ। तो इस तरह से दो स्टिच लें और राइट साइड को एक साथ बना दें। यार्न ओवर करेंगे, दो उल्टे, एक, दो, धागा पीछे करेंगे। अब पहले हमने यहाँ पे राइट साइड को केबल बनाई थी, अब हम लेफ्ट साइड को केबल बनाएंगे। तो दो स्टिच लें और इन्हें फ्रंट में रखें अपनी तरफ और पहले दो सीधे बना लें, एक, दो। अब ये सिलाई वाले स्टिच वापस लेके और इन्हें भी हम सीधा बना देंगे। तो ये लेफ्ट साइड की केबल बन गई है और इसी के साथ हमारा ये एक सेट कंप्लीट हो गया है। इसी तरह अगेन आपने रिपीट करना है इसे। तो धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा राइट साइड को केबल बनाएंगे तो दो स्टिच लें और इन्हें आगे ले आएं और इन दो स्टिचेस को पीछे कर दें। वापस लेंगे सिलाई में और चारों स्टिचेस को सीधा बना देंगे, एक, दो, तीन, चार। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, स्लिप करेंगे, दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा राइट साइड को दो स्टिच बनाएंगे एक साथ, यार्न ओवर करेंगे और दो उल्टे, एक, दो, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पे हम लेफ्ट साइड को केबल बनाएंगे। पहले हमने राइट साइड बनाई है, अब हम लेफ्ट साइड को बनाएंगे। लेफ्ट साइड के लिए हमेशा बैक लूप से स्टिच लेंगे। तो दो स्टिच आगे लाएं और दो स्टिच पीछे ले जाएं और वापस लेंगे सिलाई में और इन्हें सीधा बनाएंगे चारों स्टिचेस को, एक, दो, तीन, चार। अगेन फिर से उल्टे स्टिच से शुरू करें और इसी तरह रिपीट करते जाएं। एक्स्ट्रा स्टिच को मैं उल्टा बना लूंगी और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लें। ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना के रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा स्टिच को सीधा बना लें। यहाँ से हम डिजाइन को शुरू करेंगे। तो धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, दो स्टिच बनाएंगे सीधे, एक, दो, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन उल्टे, एक, दो और तीन। धागा अपनी तरफ ही रखिएगा। अब यहाँ पे आपके पास इस तरह सेंटर में तीन स्टिचेस आ जाएंगे, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। तो इन्हें हमें तीन का एक करना है। तो धागा अपनी तरफ रख के स्लिप करेंगे एक स्टिच को, दो स्टिच बनाएंगे एक साथ और स्लिप वाले स्टिच को इसके ऊपर से पास कर देंगे। अगेन फिर से यार्न ओवर कर ले और तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, एक, दो और यार्न ओवर करेंगे। यहाँ पे धागा गोल जरूर घुमाइएगा, यार्न ओवर जरूर करिएगा। यहाँ से हमारा रिपीट भी शुरू होने वाला है और साथ में ही यहाँ पे हमारा एक सेट भी एंड में भी आएगा। तो धागे को यहाँ से राउंड जरूर करिएगा, नहीं तो स्टिच कम हो जाएंगे आपके। तो यार्न ओवर कर ले और रिपीट शुरू करेंगे, एक उल्टे से एक उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और दो सीधे, एक, दो, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, स्लिप करेंगे एक स्टिच को, दो स्टिच बनाएंगे एक साथ और स्लिप वाले स्टिच को इसके ऊपर से पास कर देंगे। अगेन यार्न ओवर कर लें, तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, एक, दो, अगेन यार्न ओवर करेंगे और फिर उल्टे स्टिच से दोबारा से रिपीट शुरू करेंगे। यहाँ पे एक्स्ट्रा स्टिच इसीलिए रखा था, यार्न ओवर के बाद आपके पास अगर स्टिच नहीं होगा तो जब आप सिलाई करोगे तो यहाँ पे सिलाई अच्छे से नहीं हो पाएगी, इसलिए अब यहाँ पे यार्न ओवर करके एक्स्ट्रा वाले स्टिच को उल्टा बना के हम रो को कंप्लीट करेंगे। सिलाई वाला स्टिच है, इसे सीधा कर ले और ये हमारा राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गया है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाला है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना ले। रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा स्टिच को सीधा बना ले। यहाँ से हम डिजाइन को शुरू करेंगे। तो धागा अपनी तरफ करें, दो उल्टे, दो, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और दो सीधे, एक, दो, स्लिप करेंगे दो स्टिच को, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करें, दो उल्टे, धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर करेंगे और तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, एक, दो, यार्न ओवर करके एक उल्टा। अगेन फिर से ये हमारा एक सेट कंप्लीट हो गया है। अगेन आपने उल्टा स्टिच बनाते हुए रिपीट शुरू करना है। तो एक उल्टा हमने बना लिया है, दो उल्टे स्टिच और बनाएँगे, एक, दो, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, दो सीधे, स्लिप करेंगे, दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके दो उल्टे, धागा पीछे करें, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, यार्न ओवर करेंगे और एक उल्टा। अगेन फिर से दो उल्टे से शुरू करें और इसी तरह रिपीट करते जाएं। एक्स्ट्रा स्टिच को उल्टा बना के, सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना लें। रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को सीधा बना लें, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू होने वाला है। तो तीन उल्टे, एक, दो और तीन, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, दो सीधे, एक, दो, स्लिप करेंगे, दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करें, पांच उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पांच, धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, एक, दो, यार्न ओवर करेंगे और यहाँ पे अब इस बार आपके दो उल्टे बनेंगे, तो एक और दो, दो स्टिच उल्टे बना लेंगे। ये हमारा एक सेट बन गया है। इसी को अगेन आपने रिपीट करना है। तो स्टार्ट हमने तीन उल्टे से करा था, एक, दो और तीन, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, दो सीधे, दो स्टिच बनाएंगे लेफ्ट साइड को एक साथ, धागा अपनी तरफ करके पांच उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच, धागा पीछे करेंगे, राइट साइड को दो स्टिच बनाएंगे एक साथ, दो सीधे, यार्न ओवर करेंगे और दो उल्टे, एक, दो। अगेन फिर से तीन उल्टे से शुरू करें और इसी तरह रिपीट करते जाएँ। लास्ट वाले स्टिच को उल्टा बना लें और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लें। तो ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना लें। तो रॉन्ग साइड हमारी कंप्लीट हो गई है, राइट साइड बनाएँगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा बना लें, एक्स्ट्रा वाला स्टिच है ये हमारा सीधा बनेगा। यार्न ओवर करेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करें, दो उल्टे, एक, दो, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, दो सीधे, एक, दो, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, एक, दो, यार्न ओवर करेंगे और तीन उल्टे, एक, दो और तीन। अगेन फिर से ये सेम रिपीट करेंगे और इसी तरह आगे बनाएँगे। तो यहाँ पे हमारी स्टार्टिंग जो है वो यार्न ओवर से हुई है, तो अगेन आपने धागा अपनी तरफ ही रखिएगा इस तरह से और स्लिप करें दो स्टिच को, वापस सिलाई में लें और दो का एक कर दें। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, दो सीधे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करें, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, यार्न ओवर और तीन उल्टे, एक, दो, तीन। अगेन यार्न ओवर से रिपीट शुरू करें और इसी तरह से बनाते जाएँ। लास्ट वाले स्टिच को मैं उल्टा बनाऊँगी और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के मैं रो को कंप्लीट कर लूँगी। तो ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाएँ। तो रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, राइट साइड बनाएँगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को सीधा बना लें, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके दो उल्टे, धागा अपनी तरफ ही रखिएगा, दो सीधे, एक, दो, स्लिप करेंगे दो स्टिच को वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, अगेन धागा पीछे करें, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, यार्न ओवर, दो उल्टे, धागा पीछे करें, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर करेंगे और अगेन फिर से रिपीट बनाना शुरू करेंगे। तो रिपीट हमारा यहाँ पे एक उल्टे से शुरू हुआ था, स्टार्ट हमने एक उल्टे से करी थी। तो यार्न ओवर करें, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके दो उल्टे, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, दो सीधे, स्लिप करेंगे दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करें, राइट साइड को दो स्टिच बनाएंगे एक साथ, दो सीधे, यार्न ओवर, दो उल्टे, धागा पीछे करें, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर और अगेन फिर से उल्टे स्टिच से दोबारा से रिपीट करें, एक उल्टा और अगेन रिपीट बनाते जाएं। ये लास्ट वाला स्टिच है, इसे मैं उल्टा बनाऊंगी और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के मैं रो को कंप्लीट करूंगी। तो ये मेरी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना ले। रॉन्ग साइड हमारी कंप्लीट हो गई है। राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को सीधा बना लें, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे, एक, दो, धागा अपनी तरफ ही रखिएगा, स्लिप करेंगे दो स्टिच को, वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करें। अब यहाँ पे आपके पास उल्टे स्टिच के साथ चार सीधे स्टिचेस आ जाएंगे इस तरह से। तो इन्हें हमें अगेन फिर से केबल बनानी है। पहली केबल हमारी जो है वो राइट साइड को बनेगी। तो इस तरह से दो स्टिच लें, इन्हें आगे ले आएं और इन दो स्टिचेस को पीछे कर दें। वापस लेंगे सिलाई में और इन्हें सीधा बना दें। एक, दो, तीन और चार। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें। अब जैसे ये राइट साइड को केबल बनी है वैसे ही इन चार स्टिचेस की हम लेफ्ट साइड को केबल बनाएंगे। तो बैक लूप से दो स्टिचेस लें, उन्हें आगे ले आएं और इन दो स्टिचेस को पीछे कर दें। वापस लेंगे सिलाई में और चारों स्टिचेस को सीधा बना दें। एक, दो, तीन और चार। अगेन धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा धागा पीछे करके दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर करेंगे और एक उल्टा। ये हमारा एक सेट बन गया है। इसी को अगेन आपने रिपीट करना है। तो दो उल्टे से शुरू करा था हमने, तो दो उल्टे धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करें। अगेन हम यहाँ पे ये सेंटर वाले स्टिचेस में आ जाएंगे। तो राइट साइड की केबल बनाएंगे, फ्रंट से लें दो स्टिच आगे ले आएं और इन दो स्टिचेस को पीछे कर दें। वापस लेंगे सिलाई में और चारों स्टिचेस सीधे बना दें। एक, दो, तीन और चार। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा। अब राइट साइड की केबल बन गई है, लेफ्ट साइड की केबल बनाएंगे। तो बैक लूप से इस तरह से दो स्टिच लें, इन्हें आगे ले आएं और फ्रंट वाले दो स्टिचेस को पीछे कर दें। वापस लेंगे सिलाई में और चारों स्टिचेस सीधे बना दें। एक, दो, तीन, चार। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, एक उल्टा। अगेन फिर से दो उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह बनाते जाएं। लास्ट वाले एक्स्ट्रा स्टिच को उल्टा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लें। तो ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना लें। तो रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है और हमारा डिजाइन भी जो है वो कंप्लीट हो गया है। दो रिपीट में ये कुछ इस तरह से इतना बन के आया है। तो डिज़ाइन कैसा लगा मैसेज कीजिएगा, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को, सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा। ये हमारा इस तरह से डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अगेन रो वन से ये रिपीट होने वाला है फिर से। तो स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा स्टिच को सीधा बना लें, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, एक सीधा, एक धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और दो स्टिच बनाएंगे लेफ्ट साइड को एक साथ, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, अगेन चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, एक उल्टा, एक सीधा। अगेन फिर से रिपीट करेंगे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ रख के दो स्टिच बनाएंगे लेफ्ट साइड को एक साथ, चार सीधे। ये हम रिपीट रो वन दोबारा से शुरू करी है हमने। अगेन चार सीधे, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर करेंगे, एक उल्टा एक सीधा और अगेन फिर से एक उल्टा एक सीधा बनाते हुए हम रिपीट शुरू करेंगे। ये हमारी रो वन जो है दोबारा से बननी शुरू हो गई है। ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत आसान डिज़ाइन है, लुक बहुत प्यारी आती है इसकी बनके। तो प्लीज़ भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। Thank you.